सब का स्वागत है इस खूप सूरद मैदान में टॉस के लिए यहां पर मौजुद है दोनों टीम के कप्तान और मैच रेफरी है है जिसक और एंड सकम डाउन स्टेश कुझे नहीं लगता इस स्पिज में ज्यादा बदलाव आएगा टॉस का जीतना यह हारना ज्यादा महत पूर नहीं स्पिछ पर लेडिज इन जानल्बन प्लीज और आ गया टेस मैच का दिन बहुत ही रुमान्चक मैच होगा यह और क्रिकेट के असली फैन इसी पल का इंतजार कर रहे होंगे तेज गेन बास को लाया जा रहा है इस चोर से तयार है बल्ले बास इनिंग्स की पहली गेन खेलने के लिए नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए लेकिन अंपायर पढ़ावित नहीं नौठाव अपनी पहली गेन का सामना करने के लिए बल्ले बास तयार अच्छा तालमेल दिखने को मिल रहा है दोनों बल्ले बाजों पहला रन तेजी से दोड़ते हुए दूसरे रन की कोशिश होनी चाहिए यहां अच्छा तालमेल दिखने को मिल रहा है दोनों बल्ले बाजों के बीच शानदार रनिंग बिट्वीन दो विकेट्स इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहती सूजबूच और नियंतरन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहां हवा में खेला है यह शौट जबदस प्लेस्मेंट भी है बहतरीन स्ट्रोक चार रंग बहुत ही बड़िया टाइमिंग और शॉट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में है बड़ी पारी खेलने का पूरा मोका है कहीं उसे गवा न बैठे तेज गेंद बाज को आकरमन में लाया गया है ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवर्क करके आना बल्लेबास को देखते हुए कवर्स पर फिल्डर लगा दिया है अच्छा तालमेल दिखने को मिल रहा है दोनों बल्लेबासों के बीच शानदार रुनिंग बिट्वीन दुविकेट्स जबदस खेला हैं बड़ी आसानी से दोरन ले सकते हैं यहां भहती बड़ीया पिक अपन थ्रो बल्लेबासों को एक एक्स्टा राइन देने से रोक दिया इस एक फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म फिस लाइफ वाह क्या बात है बहुत अच्छी रणिंग बेट्विकेट्स लेकिन अंपायर प्रभावित नहीं नौथा यकीनन इंका पसंदीदा छोड़ा देखना दिल्चस्थ होगा कि यहां से कितने असरदार साबित होंगे दोरन असानी से मिल सकते हैं यहां बहुत ही बढ़िया पिक अपन थ्रोव बल्ले बाजों को एक एक्स्ट्रा राण रेने से रोक दिया कि जबर्दस निशाना साधा स्टम्स पर और बल्ले बाज यकीनन रना उठ होंगे यहां पर निराश होकर पैवलियन के तरफ लटते हुए इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूच और नियंतरन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहां बहुत ही निराश लग रहे हैं अपनी पहली गेन का सामना करने के लिए बल्ले बाज तयार खेल दिया है गैप में दूसरे रन की कोशिच जरूर करेंगे अच्छा तालमेल दिखने को मिल रहा है दोनों बल्ले बाजों के बीच शानदार रनिंग बिट्वीन दो विकेट्स खेल दिया है गैप में और ये एक रन इन दोनों की आज इतनी बहतरीन रनिंग बिट्वीन दो विकेट्स रही है कि मानो ऐसा लगता है कि कोई इन्हें नहीं रोक सकता एक एक एक्स्टा रन चुराने से डीप एक्स्टा कवर पे फील्डर मौजूद पूरी तरह मिस्स किया वहाँ गेन की दिशा को थोड़ा समझ के खेलना होगा यहाँ सबीक लाइनो लाइए निराश लग रहे है वहाँ मेरी माने तो अपने आप को खुश किसमत समझे जो अपे फीज मेही खड़े है पिछले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की दिशा में खेल के आउट हुए हैं यह इसी लिए अब पॉइंट पे फील्डर मौजूद खेलने की कोशिश और पूरी तरा चूँद गेंद की लाइन लेंग्ध को समझ के खेलना होगा यहाँ लेकिन अमपायर प्रभावित नहीं नौटा अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए बल्लेबास तयार एक रन लेने में सथल हुए दोनों खिलाएं लेकिन अमपायर प्रभावित नहीं नौटा यकिनान इनका पसंदीदा छो है देखना दिल्चस होगा कि यकां से कितने असर्दा साबिट होगा खनेक करने में नाकाम पूरी तरह मिस कि निराश लग रहे हैं मेरी माने ये तरह में आपको फिश्टिस मत समझें जो बिग फ्रीस पे ही खड़े हैं बहुत ही खराब शॉर्ड ये तो गेनबाज ने चक्रव्यू रच रखा था जिस तरह मचली फस्ती है जाल में उसी तरह बल्लेबाज फस गए इनके जाल में इनकी धीमी गति की गेन से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पारी यहीं समाप्त हो सकती है तेजी से पहले रन के लिए दौड लगाई शायद दूसरा रन भी लेना चाहते हैं इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूच और नियंतरण के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ बहुत ही भाकेशाली रहे वहाँ मिस कर गए बहुत ही बढ़िया गेन बाजी निराश होकर पैविलियन के तरफ लोटते हुए अपनी पहली गेन का सामना करने के लिए बल्लेबास तयाँ यह एक ऐसे बल्लेबास है जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे खतरनाग गेन और सीधा बल्लेबास के शरीप पर लगी बहुत ही अच्छी रन नी थी यहाँ बल्लेबास को देखते हुए एक्स्ट्रा कवर पर फील्डर लगाया है अच्छी कैच और यह आउट साथ को बुलकुल टाइम नहीं कर भाए निराश होकर पेविलिन ते तरफ लाखते हुए यकीनन इनका पसंदीदा छोर है देखना दिल्चस्थ होगा कि यहां से कितने असर्दा साबित होगा पहला रन तेजी से दोड़ते हुए दूसरे रन की कोशिश होनी चाहिए यहां अच्छा तालमेल दिखने को मिल रहा है दोनों बल्ले बाजों के बीच